Good morning students, online class में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा आठ का तीसरा चैप्टर इसके प्रश्न उत्तर करेंगे, मौखिक प्रश्न, सही विकल्प और अति लघु उत्तरीय प्रश्न उत्तर। सबसे पहले सही उच्चारण कीजिए। मौखिक प्रश्न में है सही उच्चारण कीजिए। कुछ कठिन शब्द रखें, इनका सही उच्चारण करना है। नियमबद्ध, अस्थि पंजर, तत्पश्चात, उत्तरोत्तर, सदृश, यद्यपि, असमर्थ, फलस्वरूप, अस्तित्व और सदैव। अब है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न है, आविष्कार की जननी किसे कहा जाता है? आविष्कार की जननी किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? आवश्यकता को आविष्कार की जननी कहा जाता है। आवश्यकता को आविष्कार की जननी कहा जाता है। कौन से जीव हम, कौन से जीव को हम अर्धपक्षी भी कह सकते हैं? कौन से जीव को हम अर्धपक्षी भी कह सकते हैं? तो कौन से जीव को? टेरोसोर। तो टेरोसोर जीव को हम अर्धपक्षी भी कह सकते हैं। तीसरा प्रश्न, उड़ने वाले छोटे से पक्षी को लगभग कितने भोजन की आवश्यकता होती है? उड़ने वाले छोटे से पक्षी को लगभग घरेलू मुर्गी से लगभग आठ गुना भोजन की आवश्यकता होती है। कि उड़ने वाले छोटे से पक्षी को घरेलू मुर्गी से लगभग आठ आठ गुना भोजन की आवश्यकता होती है। पक्षियों के पंख कितने प्रकार के होते हैं? पक्षियों के पंख दो प्रकार के होते हैं। पक्षियों के पंख दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? पक्षियों के पंख दो प्रकार के होते हैं। उड़ने के लिए प्रयुक्त होने वाले पंख तथा शरीर को गर्म तथा शुष्क रखने वाले पंख। उड़ने के लिए प्रयुक्त होने वाले पंख तथा शरीर को गर्म और शुष्क रखने वाले पंख। अगला है सही विकल्प विकल्प चयनात्मक वस्तुनिष्ठ प्रश्न। पहला, प्राचीन जीवों के अवशेषों से पता नहीं चलता है उनके कि प्राचीन जीवों के अवशेषों से उनके बारे में क्या पता नहीं चलता, तो उनके त्वचा के रंग के बारे में। किसके बारे में? त्वचा के रंग का पता नहीं चलता। सर्वप्रथम उड़ने में समर्थ होने वाले जीव थे। सर्वप्रथम उड़ने में समर्थ होने वाले जीव थे। जो सबसे पहले उड़े थे उन जीवों को कौन से जीव थे? कीट पतंग। कौन से थे? कीट पतंग। शतुरमुर्ग ऐसा पक्षी है जो उड़ने में क्या है? असमर्थ। शतुरमुर्ग पक्षी है वो उड़ने में असमर्थ है।
पक्षियों की चोंचों के विकास का मुख्य आधार था। पक्षियों की चोंचों का, चोंचों के विकास का मुख्य आधार था उनके भोजन की प्राप्ति। उनका चोंचों का विकास उनकी भोजन प्राप्ति के आधार पर हुआ। आगे हैं अति लघुत्तरीय प्रश्न। प्राचीन जीवों की जानकारी कहाँ से मिलती है? कि जो प्राचीन जीव हैं उनकी जानकारी हमें कहाँ से मिलती है? प्राचीन जीवों की जानकारी उनके अवशेषों से मिलती है। प्राचीन जीवों की जानकारी उनके अवशेषों से मिलती है, यानी उनकी अस्थियों से। किसी जीव के अवशेषों से क्या पता नहीं चल पाता कि किसी जीव के अवशेषों से क्या पता नहीं चल पाता कि जीव का रंग क्या है, उसकी त्वचा पर धारियां या धब्बे हैं या नहीं, कि जीव का रंग क्या है और उसकी त्वचा पर धारियां धब्बे हैं या नहीं। तीसरा प्रश्न है, धरती पर उड़ने वाले सर्वप्रथम जीव कौन से थे? धरती पर उड़ने वाले सर्वप्रथम जीव कौन से थे? कीट पतंगे। कौन से थे? कीट पतंगे। टेरोसोर के कौन से अंग पंखों में बदल गए? टेरोसोर के कौन से अंग पंखों में बदल गए? टेरोसोर के अगले पांव पंखों में बदल गए। टेरोसोर के अगले पांव पंखों में बदल गए, यानी उनके अगले पांव ने पंखों का रूप ले लिया। उछलकर कुछ दूर गति करने वाले जीव को क्या नाम दिया गया है? उछलकर कुछ दूर गति करने वाले जीव को क्या नाम दिया गया है? टेरोसोर। तो उछलकर कुछ दूर गति करने वाले जीव को टेरोसोर नाम दिया गया है। Thank you.